हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल की एक और नई वीडियो में। फिर से दोस्तों लेके आया हूँ नई Recruitment की इंफॉर्मेशन। Recruitment आ रही है राज्यसभा सेक्रेटरीट की तरफ से। Rajya Sabha research and study scheme के अंतर्गत दोस्तों जो है वो Recruitment नोटिफिकेशन निकाला गया है, जिसमें कि आप सभी भारतीय इंडिया की किसी भी स्टेट से जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। Recruitment फ़ीस बिल्कुल भी नहीं रखी गई है, आपको किसी भी तरह की Application Fees जो है वो देने की ज़रूरत नहीं है। फ्री में आपको अप्लाई करना है। आपने किसी भी डिसिप्लिन में ग्रेजुएशन की हुई है, पोस्ट ग्रेजुएट हैं आप, आप सबके लिए वैकेंसी है। इवन जो है अगर आप अपने फाइनल ईयर में हैं तो आपके लिए भी वैकेंसी है। ज़रूर आवेदन कीजिएगा इस बढ़िया Recruitment के लिए। सिलेक्शन होने पे अच्छा खासा आपको स्टाइपेंड भी जो है वो इनकी तरफ से दिया जाएगा। तो डिटेल में बात करेंगे दोस्तों हम इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, सिलेक्शन प्रोसेस की, कौन कौन एलिजिबल है, कौन कौन सी पोजीशन के लिए आवेदन मांगे गए हैं, कैसे अप्लाई करना है, कहाँ एप्लीकेशन फॉर्म आपको मिलेगा, सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को ध्यान से देखिए ताकि आपको हर एक चीज़, हर एक डिटेल का पता चल जाए। तो यहाँ पे दोस्तों एक एक करके हम लोग जो है वो बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों राज्यसभा Fellowship की पोस्ट के लिए, जिसके लिए जो है आप आवेदन कर सकते हैं ऑल ओवर इंडिया से। आपकी एज जो है वो 25 से 65 ईयर के बीच में होनी चाहिए। बाकी यहाँ पे अगर आपने मास्टर डिग्री की हुई है सोशल साइंस में, लॉ में या किसी अदर रिलेटेड डिसिप्लिन में, आप बिल्कुल एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। प्रेफरेंस हालांकि जो है वो एम फिल और पी एच डी कैंडिडेट को दी जाएगी, लेकिन आप चाहें तो मास्टर डिग्री के साथ अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों बात करें ड्यूरेशन का, तो 18 मंथ का ये ड्यूरेशन रहने वाला है, जो कि एक्सटेंड भी हो सकता है 6 मंथ के लिए। और, और यहाँ पे दोस्तों जो है वो 6 मंथ के बाद आपको स्टेटस रिपोर्ट जो है वो सबमिट करनी पड़ेगी। अगर दोस्तों आपका सिलेक्शन होता है तो यहाँ पे आपको रिसर्च ग्रांट भी उनकी तरफ से दिया जाता है, जो कि होता है 8 लाख। पूरे एंटायर ड्यूरेशन में आपको जो है वो 8 लाख मिलेगा, 20% मिलेगा जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा, 30% मिलेगा जब आप जो है अपनी फर्स्ट ड्राफ्ट रिपोर्ट जो 6 मंथ के बाद देनी होती है वो देंगे, और बाकी जो अमाउंट होगा वो आप फाइनल ड्राफ्ट रिपोर्ट जब सबमिट करेंगे तब आपको मिल जाएगा। उसके अलावा दोस्तों मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करें तो राज्यसभा की ही कमेटी जो है ये आप सिलेक्शन करने वाली है। अभी वो किस बेसिस पे जो है ये करते हैं ये उनके अपने ऊपर है। बाकी हो सकता है आपके एक्सपीरियंस को जो है वो देखा जाए। बाकी यही पैनल जो है वो आगे जो है वो चेयरमैन को रिपोर्ट देगा कि इन इन लोगों को हम लोगों ने सिलेक्ट करा है। राज्यसभा स्टूडेंट एंगेजमेंट इंटर्नशिप के लिए भी आवेदन मांगे गए हैं। इंटर्नशिप, समर इंटर्नशिप के लिए आवेदन मांगे गए हैं। अगर आप अपने फाइनल ईयर में हैं, अभी अपनी स्टडी कर रहे हैं, चाहे आप ग्रेजुएट हैं चाहे पोस्ट ग्रेजुएट हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं इस एंगेजमेंट इंटर्नशिप के लिए। तो यहाँ पे दोस्तों जो है वो किसी भी तरह की फ़ीस आपको पे नहीं करनी है। और यहाँ पे ड्यूरेशन की बात करें तो 2 मंथ का ये ड्यूरेशन रहने वाला है और समर इंटर्नशिप के लिए आप आवेदन कर सकते हैं, जिसके दौरान आपको 10,000 पर मंथ तक स्टाइपेंड भी मिलेगा अगर आपका सिलेक्शन होता है। 2 मंथ के लिए आपको मौका मिलेगा राज्यसभा के अंदर जो है वो काम करने का, बहुत कुछ सीखने का, नए नए लिंक्स बन सकते हैं आपके, और इन फ्यूचर जो है आपको वहीं पे जो है वो किसी भी जो है वो ऑर्गेनाइजेशन के साथ या किसी जो है वो संसद के ही मेंबर के साथ जो है वो काम करने का मौका भी मिल सकता है। तो ये जो है दोस्तों दो मंथ का रहने वाला है, जिसके दौरान आपको स्टाइपेंड भी मिलेगा और बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है। सिलेक्शन की बात करें तो सिलेक्शन वही सेम जो है वो कमेटी करेगी। और यहाँ पे दोस्तों अलग अलग फॉर्मेट दिया गया है जो कि आपको अलग अलग पोजीशंस के लिए जो है वो फिल करना है। डॉक्टर एस राधाकृष्णन चेयर के लिए भी आवेदन मांगे गए, जिसमें कि पीएचडी वाले अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों जो है वो अलग अलग फॉर्म है। अभी एस राधाकृष्णन चेयर के लिए दोस्तों यहाँ पे जो है वो अलग फॉर्म है जो आपको फिल करना है। फिल करने के बाद उनके बताए हुए ईमेल एड्रेस पे सेंड करना है। किसी तरह की हार्ड कॉपी आपको कहीं भेजने की ज़रूरत नहीं है। अभी दोस्तों यहाँ पे जो है वो डॉक्टर एस राधाकृष्णन चेयर के लिए चार वैकेंसीज है, दस वैकेंसीज जो है वो स्टूडेंट एंगेजमेंट इंटर्नशिप के लिए है और बाकी एक या दो वैकेंसीज होंगी Fellowship की पोस्ट के लिए। इनको बढ़ाया जा सकता है, कम करा जा सकता है, ये उनके अपने हाथ में होता है। अभी बात करते हैं दोस्तों अप्लाई कैसे करना है। जो फॉर्मेट मैंने आपको बताया वो जो है आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएगा। लिंक डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में दिया है, नोटिफिकेशन के साथ फॉर्मेट अटैच है, उसको आपको जो है वो फिल कर लेना है। और यहाँ पे जो है वो अगर आप अप्लाई करने वाले हैं डॉक्टर एस राधाकृष्णन चेयर के लिए तो या आप जो है वो Fellowship के लिए आवेदन करने वाले हैं तो ये ऊपर वाला जो ईमेल है यहाँ पे आपको सेंड करना है। बाकी अगर आप जो है वो स्टूडेंट एंगेजमेंट इंटर्नशिप के लिए आवेदन करने वाले हैं तो ये नीचे वाला ईमेल है, यहाँ पे आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिल करके सेंड करना है। लास्ट डेट है इकतीस मार्च, इकतीस मार्च तक आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो जानी चाहिए। तो ये जानकारी दोस्तों दी गई है उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर। अगर आप एलिजिबल होते हैं तो आवेदन कर सकते हैं इस बढ़िया रिक्रूटमेंट के लिए। आवेदन करने की कोई भी फीस नहीं रखी गई है, आप फ्रेशर हैं, एक्सपीरियंसड हैं, आप बिल्कुल एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। तो यही था दोस्तों आज की इस वीडियो में। Thank you very much इस वीडियो को देखने के लिए और आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। वीडियो से रिलेटेड क्वेश्चंस कमेंट सेक्शन में पूछिए, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।